टिम्रनी शेहर से लगवा 45 किलोमीटर दूर ग्राम जिन्वानी में पानी की समस्यां विजली की समस्यां एवं पकी सड़कों की बगल से नालियों की समस्यां ग्राम वासियां द्वारा मीडिया के समक्ष बताई गए इस विश्य में बताया गया है कि ग्राम जिन्वानी में क पाफी लंबे समय से नहीं बना है और उन्हें रहट गाउं तक आने जाने के लिए उस मार्ग से होकर जाना पड़ता है वैं मार्ग कच्चा है इस प्रकार से दिक्कतों का सामना सड़कों पर भी है ग्राम वासियों ने पानी की शिकायत को लेकर कि ग्यापन कलेक्टर महुद और कुछ ग्राम वासियों के हां सोचालाई भी नहीं बने हैं वैं इस वरशर में अपने वरश अधिकारी को सुचना दे चुके हैं उन्होंने कारे को क्रिया शील कर चुके हैं आप रशासन कितनी जल्दी कारे आई करता है यह ग्राम वासियों को पानी पीने की समस्या से लेकर अन्य कई बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। पानी नहीं तो उसके लिए आपने कुछ किया। जिन्मानी गाउं की जो सड़क है उसका क्या कि नहीं है उसके लिए जिन्मानी का जो मार्ग है उसके लिए हमोना जो सुदूर सड़क मंदेगा से देता है किन्तो इस काम के लिए हम इसलिए रुखे हैं कि विधायक मोदेश भी च्वानिया आया थे और किस घर बड़ा के कम शकम बीच से 25 लोग और जिन्मानी और जो इखड़ा कपाशी के सब लोग एकतिती हो तो उसमाद की चलिए तो उन लोगों ने बोला है कि अभी इस काम को र किसानों की सम्भाव नहीं है जित्ता कि पे डबलोडी से हो सके अधिक राशी से वह अच्छा काम कि लिए कि कम शकम होगा एक मेंना होगा अभी तक कोई आपको सोचना मिले का सब्सक्राइब कर दो बार के जारी कि लिए निए दिए चाशान चल रही है इसके लिए वह जल जल्जों को समय से हैं दूर हो कि हमारा ज़न विडा और जिन्मानिक किसान वो पेवर उसलों रोड से लगे हों जो आर्शे से सड़क बनी है गाउ में वहां पे नाधिया निया निकिसर वो काम और उसमें क्या है कि अभी पानी यानी कि तुछ समय से होने के कारण्स हमारे काम इदर भी चल रहा है तो तेंकर से काम होगा पानी से तो हमारे टेंकर इहां पे पीछे के साइट पूरा तोट रही है तो तोट रही है तो सचाले बगे रही है तो सचाले बनना जाहिए था वो यह तक बन नी पाया है तो पुराने सचाले थी तो टूटी पूटी है तो आप पर नहीं सचाले बना दिया तो बढ़िया बना दिया है